कैसे हैं बच्चों, कैसी आपकी पढ़ाई चल रही है? उम्मीद करता हूं कि ये जो सेशन आपका गुजर रहा है, स्प्रिंट सेशन, ये आप लोगों की जिंदगी में बहुत अच्छे से निकल रहा होगा। रीजन ये है कि आपको भी एग्जाम्स देने हैं और एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स आने के लिए कोई भी चीज को जितना पढ़ना जरूरी है, जितना लिखना जरूरी है, उससे कहीं गुना ज्यादा जरूरी है उस चीज को समझना। अब समझदारी दो तरह की है यहां पे भी, कि या तो आप ये है कि खुद की समझ चला लें, जहां पर आप खुद चीजों को समझें, उसमें वक्त बहुत लगेगा, और एक ये है कि टीचर आपको समझाए, आप बहुत ध्यान से सुने, समझें और अपना काम करके आ जाएं, इसमें वक्त बहुत कम लगेगा। चॉइस आपकी है। तो इसीलिए आज मैं आपके सामने जो टॉपिक लेके आया हूं, बहुत नौ, जिसे कह सकते हैं नॉर्मल टॉपिक है, बहुत कॉमन टॉपिक है। इसको सीखने के लिए, पढ़ने के लिए कोई ज्यादा हाई फाई दिमाग की सोच नहीं चाहिए। इसीलिए जो आज आप टॉपिक करोगे बहुत ध्यान से सुनना, एक बार में ही ये पेपर का काम तमाम यही हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। मैं आपका अपना टीचर जोगिंदर सिंह चाहर आपके इस प्यार भरे प्लेटफॉर्म यानी कि physics wallah पर आपका स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आज की जो क्लास होने वाली है वो बहुत अच्छे से, बहुत शांति से होने वाली है। और जैसे आपके कमेंट्स चल रहे हैं भाई साहब, बहुत अच्छा लग रहा है, उन कमेंट्स को ऐसे बनाए रखिए और पढ़ाई के डाउट्स और पूछते रहिए। सो भाई साहब, आज का जो टॉपिक है वो बच्चों आप अच्छे से जानते हो। उस टॉपिक का नाम है FOOD SECURITY, यानी कि आपको अच्छे से पता है देश में खाने की जो प्रॉब्लम्स हैं, खाने का जो इशू है, उसकी जो अवेलेबिलिटी है, उसकी जो असेसिबिलिटी है, वो अपने आप में चैलेंजिंग है india के लिए, आजादी से लेकर आज तक, इंडिपेंडेंस से लेकर प्रेजेंट एरा तक। सो क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, क्या इनका सॉल्यूशन किया गया गवर्नमेंट ने, कितना उसका बेनिफिट मिला और किन को मिला, यही हम इस क्लास में आज पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के आपका अपना topic food security in India. So बच्चों, यहां पर सबसे पहली बात है कि फूड जो सिक्योरिटी की बात कर रहे हो, इसका मतलब क्या है? क्या खाने के साथ तीन चार बाउंसर, सिक्योरिटी गार्ड, पुलिस वाले खड़े दिए जाए, मतलब खड़े कर दिए जाएं, तब फूड सिक्योर होगा क्या? बताइए, ऐसे फूड सिक्योर होगा क्या? कैसे होगा FOOD SECURITY in INDIA? कैसे किया जाएगा? फूड किसी के सामने पड़ा है पर कोई इंसान उसको खरीद नहीं पाता है। खरीद इन द सेंस, मार्केट में आपको भूख लगी है, आप मार्केट में अपने मदर फादर के साथ गए हैं, but you don't but you do not have enough money to buy that. आपके पास इतना पैसा नहीं है कि आप उसे खरीद पाओ। सो बताओ, आप गरीबी के मामले में आ रहे हो कि नहीं आ रहे हो, जब आपके पास है ही नहीं।
एक होता है कि आपके पास पैसा है बट जितनी आपके दायरे में चीजें असेस करनी चाहिए आपको बेसिक, आप वो सब नहीं कर पा रहे हो। आपको चॉइस करनी पड़ रही है कि पहले ये ले लेता हूं, अगली बार ये ले लेता हूं। और एक होता है अवेलेबिलिटी आना। अब जो अवेलेबिलिटी है वो डिपेंड करती है सामने। अब मान लो आपके सामने पैसा है, सब कुछ है, बट खाने की चीजें ही नहीं है, तो भाई साहब तब भी भूखे मरोगे। यानी कि गाड़ी चलाते वक्त दूसरा गाड़ी ठोक के जाए या आप ठोको, नुकसान आपका ही होने वाला है। समझ में आ गई बात? ठीक है। तो FOOD SECURITY के लिए मैं कहता हूं तीन चीजें जरूरी हैं। Three things are necessary, three sections are necessary. Food security can be divided into three norms, three sections. क्या है वो तीन? अवेलेबिलिटी ऑफ फूड। भाई साहब क्या लेने जा रहे हो सबसे पहले तो ये समझो। पैसा होने से क्या होता है, सामने चीज भी तो होनी चाहिए, चीज की अवेलेबिलिटी होनी चाहिए, उपलब्धता होनी चाहिए। खाद्य सुरक्षा की हिंदुस्तान में जरूरत क्यों है? खाद्य सुरक्षा की जरूरत इसलिए है क्योंकि भाई साहब इससे लोग प्रभावित होते हैं, लोगों पर इसका असर दिखता है। किन पर दिखता है ये सबको पता है। अमीर और गरीब की बात यहीं से क्लियर कर लो। तो फूड की उपलब्धता जो है, फूड अवेलेबिलिटी जो है, उसका मतलब यह है कि जो अनाज है, ग्रेनरीज मतलब बच्चों अनाज, ग्रेनरीज का मतलब क्या है? अनाज। जो अनाज है वो हमेशा ही देश में अवेलेबल होने चाहिए। जो ग्रेन्स है वो हमेशा अवेलेबल होने चाहिए, ताकि आप कभी भी आप भाई साहब सिचुएशन बिगड़े आप खरीद तो सको। Food grains within production within countries, food grains की जो प्रोडक्शन है वो हमेशा देश में बनी रहनी चाहिए, हमेशा ही देश के इंटरनल पे अवेलेबल होना चाहिए फूड ग्रेन्स। क्यों होना चाहिए भाई साहब? दूसरों के सहारे बैठे रहे, कल को लड़ाई हो गई, कल को नाराज हो गए यूएस वाले, नहीं देंगे खाना तो क्या करोगे? तो सेल्फ सफिशिएंसी, आत्मनिर्भरता खाद्य के मामले में बहुत जरूरी है। हिंदुस्तान ने इसे सिंस इंडिपेंडेंस से अडॉप्ट किया है। Various policies were taken, various policies were formed ताकि फूड सिक्योर किया जा सके, FOOD SECURITY को इंश्योर किया जा सके। तो वो आगे बढ़ेंगे। दूसरा है असेसिबिलिटी। नाउ असेसिबिलिटी का मतलब यह मेरी रेंज में आना, मेरी रीच में आना। खाना मेरे सामने पड़ा है भाई साहब, मैं खरीद ही नहीं पा रहा हूं उसको, तो वो मेरी रेंज से बाहर है। तो it should be in reach of every person. खाना है, खाने के लिए बना है, हर व्यक्ति उसको खरीद पाए तो भाई साहब फूड सिक्योर है। अफोर्डेबिलिटी, अब अफोर्डेबिलिटी का मतलब यह है reach in individuals, every person has enough money to buy it, यानी कि हर व्यक्ति के पास इतना पैसा होना चाहिए कि वो उसे खरीद पाए। सामने चीज पड़ी, आपका मन कर रहा है, सब कुछ है, बट भाई साहब पैसा नहीं है, तो मरोगे तो आप तब भी भूखे। सो FOOD SECURITY के अंदर तीन चीजें हैं। FOOD SECURITY का मतलब यह है कि फूड की एसेसिबिलिटी होनी चाहिए, फूड की अफोर्डेबिलिटी होनी चाहिए, और फूड का जो है क्या होना चाहिए बच्चों, अवेलेबिलिटी होनी चाहिए। ये तीन चीजें हैं, तो FOOD SECURITY का मतलब यही है।
आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। ऐसे गुस्से से मैं क्यों बैठे हो भाई साहब? मैं यहां पर आपको भूखमरी से मार नहीं रहा हूं, मैं आपको यह बता रहा हूं कि आप फूड कैसे इंश्योर सिक्योर कर सकते हो। सो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देख रहे हो क्या स्टाइल बना के लेके आए ऐसा, हल्के में मत लेना, ये सब एकदम अव्वल दर्जे का नोट्स है। FOOD SECURITY आपको क्या इंश्योर करती है? Very important question. What is the meaning of food security, है ना? राइट, लाइक uh, अगर वहां पे भी आप लिखते हो, write the benefits of food security in India. क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं कि असेसेबल रहेगा खाना, अफोर्डेबल रहेगा खाना, हर एक की रीच में रहेगा खाना, ये सारे बेनिफिट्स ही तो हैं फूड सिक्योर होने के। भाई साहब फूड ही नहीं है तो तीनों ही चीजें नहीं है। सो, क्या हो सकता है, क्या इंश्योर कर सकता है? If enough food is available for all. Food security ensures that availability of food is there, availability की बात कर रहे हैं, and all persons have the capacity to buy, यानी कि असेसिबिलिटी की बात कर रहे हैं। ऊपर वाली किसकी बात हो रही है? अवेलेबिलिटी की, उपलब्धता की। नीचे हो रही है किसकी? असेसिबिलिटी की, आपकी रेंज रीच में आना। और थर्ड है no barrier on access to food, किसी भी प्रकार का बैरियर नहीं होना चाहिए। इसका मतलब क्या है, जो आपने देखा भाई साहब, क्या देखा भाई साहब आपने, जो इनकम है किसी भी व्यक्ति की वो इतनी तो हो कि वो इसे परचेज कर पाए। कोई बैरियर नहीं आना चाहिए, ना ही अवेलेबिलिटी के मामले में, ना ही असेसिबिलिटी के मामले में, ना ही अफोर्डेबिलिटी के मामले में। तो अफोर्डेबिलिटी कब होगी बच्चों? जब आपके पास इनकम होगी, पैसे होंगे। सो ये तीनों ही बातें FOOD SECURITY का इंश्योर करती हैं। So very important question. Next देख लेते हैं, वाई FOOD SECURITY, क्यों जरूरत है भाई साहब फूड सिक्योर करने की? क्या आपदा आ रही है, क्या होने वाला है ऐसा? So it, it is necessary to ensure availability of food at all times. At all times मतलब what does it mean? क्या मतलब है? हाल फिलहाल की बात कर लो, कोरोना, कोविड नाइनटीन, लोगों के पास खाने के लिए खाना नहीं मिल रहा था, पैसा बहुत था पर खाना नहीं था, त्राही त्राही मच रही थी, लोग अपने घरों में नहीं टिक पा रहे थे भाई साहब, निकल के भागना चाह रहे थे, कैसे भी शहर से भागे। कौन घर में रह के मरेगा बताइए, जब परिवार आपका गांव में है, आप शहर में अकेले टिक के क्या करोगे? सो, यहां पर यह है कि खाना आपका हमेशा ऑल टाइम्स अवेलेबल रहना चाहिए, चाहे वो कोई आपदा आ जाए या फिर कोई महामारी पेंडेमिक्स कोविड जैसी आ जाए। तो खाना इसलिए इंश्योर करना जरूरी है, कल को कोई और बीमारी अगर आ गई तो एटलीस्ट लोग भूखे तो नहीं मरेंगे। बीमारी से मरना इज डिफरेंट थिंग, पर भूख से भी साथ में मर जाना और वर्स थिंग, बहुत बुरी बात है। So how is food security affected during calamity? कैसे इफेक्ट कर सकती है किस कैलेमिटी के टाइम पर? लेट सपोज एक एग्जांपल लेते हैं, कोई भी एक एग्जांपल ले लीजिए, चलिए कोविड से ही शुरू कर लेते हैं।
कोविड जब आया तो लोगों ने, जो लोग व्यापारी थे, औने पौने दाम मांगे थे, चीजों के औने पौने दाम मांगे थे। रीजन यह था कि उनके पास ये बहाना भी था और ये कमाने का जरिया भी था और सामने से वो मजबूर भी थे कुछ। अब भाई सामने से पहली चेन जहां से बन रही है फैक्ट्री में काम, वही महंगा बेच रहा है कि यही मौका है लोगों के पास, भाई अब क्या करोगे, जिंदगी और मौत में सिर्फ थोड़ा सा फासला रह गया है, तो अब आइए खरीदिए, कल को मर जाओगे भाई साहब। कोई अगर सस्ता भी खरीदने आता तो उसको कहते भाई साहब दो सौ रुपए किलो सेब चल रही है। हमारे यहां पर दिल्ली में सेब पचास रुपए किलो से शुरू होती हैं। वो अलग बात है कि वो कांडी एप्पल होती हैं, मतलब कि ऐसे ही एक, एक आंख से देख रही होती है वो एप्पल भी, तो उतने को काट दो, बाकी तो खा सकते हैं। पचास रुपए किलो में तीस चालीस का तो माल कर ही लोगे भाई कवर, है ना। दो सौ दो सौ रुपए किलो सेब। अब सेब भी इठ के बैठी हुई है, मैं नहीं जाऊंगी तेरे साथ, दो सौ रुपए किलो लेगा तो जाऊंगी। अब वो मजबूरी का फायदा उठा रही है सेब। सेब क्या कहती है, सेब कह ली भाई सामने से कि चच्चा तेरी जिंदगी में और मुझे खाने में सिर्फ कोविड का फर्क है, या तो तू मुझे खा के घर में पैक हो ले दो सौ रुपए के हिसाब से, या फिर तू सफेद कपड़े में पैक हो ले। तो चच्चा भी डर गया। चच्चा ने जो क्या किया, चच्चा ने फिर सेब ही सेब खूब खाई, क्योंकि भाई साहब कुछ है ही नहीं, इतना पैसा है। चाचा भी डर गया कि क्या करूंगा मैं, कल को मर गया तो सेब रखी रह जाएगी, तो इसलिए सेब खा लेता हूं। सो क्या हुआ कि कोविड के टाइम पर रेट जो है वो बढ़ने लगी, चीजों की अवेलेबिलिटी गिरती है तो उनके प्राइस बढ़ते हैं। So this is the law of demand also. Law of demand क्या है बच्चों, वो आप बड़े हो जाओगे थोड़ा सा जब पढ़ोगे। लॉ ऑफ डिमांड का मतलब ये है कि जब प्राइस किसी चीज के महंगे होते हैं तो डिमांड जो उस चीज की गिर जाती है। फॉर एग्जाम्पल आप मान लो कार एंड पेट्रोल का एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। कार एंड पेट्रोल, चलो भाई साहब इसे समझ जाएंगे आप सारे लोग। आप सभी के पापा के पास कार, स्कूटर, बाइक कुछ ना कुछ होगा जरूर। तो क्या होता है कि जब पेट्रोल बहुत महंगी होती है, आज जब पेट्रोल सौ सौ सवा सौ पहुंच रही है तो गाड़ी की वैल्यू जो है बिल्कुल कौड़ी के भाव हो गई है, हर कोई नई गाड़ी लेके घूम रहा है। पर एक समय था जब पेट्रोल पचास और साठ हुआ करता था और गाड़ी खरीदना एक सपना हुआ करता था। तो जब प्राइस कार के गिरे तो पेट्रोल के बढ़ गए, पेट्रोल गिरी तो कार बढ़ गई। तो प्राइस और डिमांड में क्या रहता है बच्चों, इनवर्स रिलेशनशिप रहता है। अगर किसी चीज के प्राइस बढ़ेंगे तो उसकी डिमांड गिर जाती है। यही मैं आपको समझा रहा हूं। अब एक एग्जांपल ड्रॉट के और माध्यम से, मैंने आपको कोविड का एग्जांपल दिया, मैंने आपको कार एंड पेट्रोल का एग्जांपल दिया। ड्रॉट सूखे की बात कर लेते हैं। सूखे के समय क्या होता है, जो प्रोडक्शन होती है फूड ग्रेन्स की वो गिर जाती है। आप सभी जानते हो सूखा जब पड़ता है तो खेत में कुछ उगता नहीं है, कुछ नहीं उग रहा है तो आपको काम किससे चलेगा, जो कुछ आपके पास पहले से स्टॉक में वेयरहाउस में पड़ा हुआ है।
अब इस साल मान लो आपने दो साल दस दस रुपए का काम किया, एक साल में आपने दस रुपए गेहूं बेचे, अगले साल दस रुपए बेचे, फिर आपके अगले साल सूखा पड़ गया। नाउ इस साल में आपके पास कुछ नहीं है बेचने को, पिछले साल के दस दस रुपए वाले गेहूं में से ही रिजर्व बचा हुआ है। तो आपको इस साल की एवरेज निकालनी है कि ऐसा लगे कि मुझे घाटा ज्यादा नहीं हुआ या हुआ ही नहीं। तो आप अब जो बचा हुआ सामान है उसकी रेट दूनी कर दोगे तो पैसा कवर हो जाएगा। दस के सामान बीच में बेचोगे तो अगले साल का रिकवर हो जाएगा। सो ड्रॉट के टाइम पे जो अवेलेबिलिटी है फूड्स की वो गिर जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, शॉर्टेज ऑफ फूड हो जाती है, खाने की कमी। In which areas? In the areas of impact, जहां पे उसका इंपैक्ट आता है, अफेक्ट, अफेक्ट होता है जो एरिया जहां पे ये चल रही होती है प्रॉब्लम। सो जब जब प्रोडक्शन गिरेगी तो प्राइस जो है वो बढ़ जाएंगे, जो लोग हैं वो ज्यादा प्राइस चार्ज करना शुरू कर देते हैं कि लेना है तो लो वरना भूखे मरो। So some people can not afford. So मान लो कोविड में भी आपने देखा था कि कुछ लोग तो बहुत इजीली खरीद पा रहे थे, कुछ बोले हमको फर्क नहीं पड़ता। एक दो मैंने यूट्यूब पे देखा था, आए पेट्रोल चाहे पांच हजार रुपए किलो, पांच हजार रुपए लीटर क्यों ना हो जाए, हम तो तब भी खरीद लेंगे। सो भाई साहब आप तो पांच हजार रुपए लीटर पे खरीद लोगे, पर जिसकी टोटल इनकम ही फाइव थाउजेंड है वो तो अपनी मौत को खरीदेगा ना, फिर वो किसको खरीदेगा बताइए? आप तो धनवान हैं और उसके सामने समय बलवान है उस समय, तो क्या होगा बच्चों, समय उसको खा जाएगा, वो मारा जाएगा। So some people cannot afford, that means if calamity stretched over a long period, अगर ये महामारी कोविड की दो साल डेढ़ साल जैसे चली, अगर ये लंबी चल जाती, सो इससे क्या होता, स्टारवेशन, भूखमरी भी आ सकती थी, मौतें तो खैर होती हैं क्योंकि स्टारवेशन से मौत तो होनी है। भूखमरी आपको मौत की तरफ ले जाती है। जब इंसान के पास खाने के लिए खाना नहीं होगा तो उसकी मौत प्राप्ति निश्चित है। कोई भूखा आदमी कैसे जिएगा बताइए? ये फिल्म तो है नहीं कि रातों रात दुनिया बदल जाएगी, है ना। तो समझ रहे हैं आप कि कैसे जो है शॉर्टेज ऑफ फूड ग्रेन्स आपको स्टारवेशन पे ले जाएगी और स्टारवेशन आपको डेथ की तरफ लेके जाएगी। मेरे पीछे स्क्रीन हिली ना, मस्त लगा ना एकदम, ऐसा लगता है, ऐसे ही जिंदगी ऊपर ले जाती है आपको फट। तो जब ज्यादा स्टारवेशन चलता है, लगातार स्टारवेशन भुखमरी आए, तो फेमाइन क्रिएट होता है, आपदा क्रिएट होती है, जिसकी वजह से क्या होती है, वाइड स्प्रेड डेथ, बहुत ज्यादा मौतें। कोई भी आपदा अच्छी नहीं होती है, कोई भी आपदा अच्छी नहीं होती। और ये मौतें क्यों होती हैं बच्चों? Due to starvation and epidemics. जैसे कोविड में लोग भूखे मरे, बीमारी से मरे, वैसे ही यहां पे लोग जो वो मरना स्टार्ट हो जाते हैं।
भूखमरी जब आती है तो इंसान जो है भूल जाता है कि उसके सामने खाना ताजा है या बासी है, जहरीला है या न जहरीला है। इंसान उस समय अपने पेट को भरने के लिए लूटपाट भी करता है, चोरी भी करता है, डकैती भी डालेगा, मर्डर भी करेगा। कहीं पर भी खाना पड़ा हुआ है, जैसे आज आपने देखा होगा जानवरों के सामने जैसे आप गंदा खाना डाल देते हो जो खाने की कदर नहीं कर रहे हैं, और उठाया खाना और कहीं नाले पे या कहीं इलाके में घर के बाहर रख दिया। यह इसलिए नहीं रखा है आपने कि आप उनको खाना खिलाना चाहते थे, यह इसलिए रखा गया है क्योंकि आपके पेट से वो बच गया। आपको अपने पेट का अंदाजा नहीं था, आपको यह अंदाजा नहीं था खाना कैसी कीमत का होता है। पैसा बहुत है तो खाने की वैल्यू गिर गई है। जब पैसा कम था तो खाने की वैल्यू बहुत थी, लोग थाली तक चाट जाते थे, इंक्लूडिंग मी ऑल्सो। हालांकि मैं खाना कम बिगाड़ता हूं, मेरे परिवार में इतने लोग हैं कि मैं अगर बच भी जाए तो मैं अपने घर वालों को चपेट देता हूं। ऐसा सब बच्चे करते हैं, मैं बच्चा ही हूं अभी भी अपने घर वालों के लिए। तो सो जब हमें अपने अंदाजा नहीं होता तो हम खाना बाहर रख देते हैं। जिस तरीके से आज जानवर उस बासी खाने को, क्योंकि बासी खाना इज इक्वल टू जहरीला खाना, जब उसे खाता है तो कुत्ता भी बीमार होता है, और एक कुत्ता बीमार या कोई जानवर बीमार हो तो जब वो दूसरे को काटता है तो महामारी फैलती है। जब वो इंसान को काटेगा तो भी महामारी फैलेगी। और जब इंसान दर दर भूख के मारे भटकेगा और जब वो ये खाना खाएगा तो डायरेक्टली वो खुद भी बीमार हो जाएगा। तो ऐसा पेंडेमिक्स फैलता है। तो आज तक के हिंदुस्तान में सबसे खतरनाक ऐसी महामारी कब आई थी बच्चों? ऑप्शन में बताइए कब आई थी, कहां आई थी? बंगाल में आई थी। और कब आई थी? 1943 में। बहुत दर्दनाक कहानी है। इस त्राही ने, इस प्रॉब्लम ने करीबन 30 लाख लोगों की जानें ली। इस बीमारी में, इस भूखमरी में, इस आपदा में 30 लाख लोगों ने अपनी जान गंवाई। सो आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि फेमाइन जो होता है वो आपको कैसे डिवेस्टेट कर सकता है, डिमोलिश कर सकता है और अल्टीमेटली आपको मौत गिफ्ट कर सकता है। So 30 lakhs people died and mainly इनमें कौन कौन थे बच्चों बताइए? कभी भी कोई देश में तबाही होगी, कभी भी देश में कोई बर्बादी होगी या देश में कभी भी डेथ होती है तो वो मेजरली रिच सेक्शन की नहीं होती है, पुअर सेक्शन की होती है। और पुअर सेक्शन में आपका लेबर आता है, पीजेंट्स आते हैं, एग्रीकल्चर फार्मर्स आते हैं, एग्रीकल्चर लेबरर्स आते हैं, कैजुअल लेबर्स आते हैं, माइग्रेटेड वर्कर्स आते हैं। ये सारे वो लोग हैं जिनके पास या तो जमीन की कमी है या पैसे की बहुत ज्यादा कमी है या परिवार बहुत बड़े हैं, क्योंकि पॉपुलेशन का बढ़ना भी कहीं ना कहीं हंगर को, भुखमरी को, गरीबी को इनवाइट करता है।
सो परिवार नियोजन, family planning is very very important for us. Bharat के लिए बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए बहुत जरूरी है, वरना ये सब रिपीट होने में देरी नहीं लगेगी। हालांकि हम काफी ज्यादा सेल्फ सफिशिएंट हो चुके हैं, बट वो भी खतरनाक सिचुएशन है, बिकॉज जब खाना हद से ज्यादा प्रोड्यूस होगा तो खाने की वेस्टेज होगी, और वेस्टेज होगी तो फिर भैया वही समस्याएं फिर आएंगी। तो देखते हैं हु आर फूड इनसिक्योर, कौन लोग खाने के मामले में खाना खाने मिलने के लिए इनसिक्योर हैं या जिनको खाना नहीं मिलता है, जिनके लिए खाना पाने की समस्याएं अफोर्ड करने की, असेस करने की, अवेलेबिलिटी की हमेशा बनी रहती हैं। सो मैंने आपको बताया बेसिकली कौन होते हैं बच्चों, ये होते हैं पुअर सेक्शंस के लोग, जिनमें आपके जिन लोगों के पास जमीन नहीं है वो लोग मिलेंगे, या जिनके पास जमीन है भी तो बहुत कम है। दूसरा ट्रेडिशनल आर्टिशन, जो पुराने जमाने के हथघर, जो पुरानी परंपराओं से अपने काम धाम चला रहे हैं, उनके पास तो वैसे ही मैं आपको बताऊं, मैं ऐसे क्षेत्र, ऐसे राज्य में गया हूं हिंदुस्तान के जहां आज इतना मॉडर्नाइजेशन होने के बाद भी लालटेन जलती है घर में। छोटे छोटे वर्कर जो खुद के काम धंधे कर रहे हैं वो भी इसी लाइन में जो है मारे जाते हैं। स्टेट नेशन में घूमने वाले गरीब भिखारी, वो तो पहले ही बेचारे गरीब हैं, मतलब भिखारी हैं तो गरीब तो है ही हैं। सो उनके ऊपर भी अगर शहर में बात करूं तो employed in ill paid occupations. Ill paid मतलब ऐसे बहुत सारे धंधे हैं यहां पर, बहुत सारे ऑक्यूपेशन है जहां पर लोगों को ज्यादा काम करा के कम तनख्वाह दी जाती है। कैजुअल लेबर्स, साल में कभी काम मिला साहब, कभी नहीं मिला, तो जब मिला तब तो खुशी मिली, जब नहीं मिला तो भैया क्या मिला, दुख, गम। तो ये कौन कौन लोग इनसिक्योर हैं, आप इनमें से कोई भी एग्जांपल, कोई भी नाम लिख सकते हैं according to your question asking, आपसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। आई होप आपको ये क्लियर है। नेक्स्ट आते हैं, केवल भूखमरी इन लोगों के बीच में नहीं है, भूखमरी सोशल कंपोजिशन से भी बनती है। कैसे बनती है? समाज में यह बोल दिया जाता है ये एसटी है, ये एससी है, ये ओबीसी है, ये किस तर्ज पे बनाए आपने, इकोनॉमिकली या सोशली, यही बेच रहे हैं। तो जिसके पास इकोनॉमिकली गरीब है वो फिर भी इस कैटेगरी में है, और जिसे समाज से, सोसाइटी से डिस्कार्ड किया गया वो इसीलिए किया गया बिकॉज दे वर पुअर्स। और पुअर्टी का, पॉवर्टी का मतलब ही यही है कि फूड इनसिक्योरिटी का सबसे पहला शिकार। So social composition along with the inability to buy food, S T S C हो, ओबीसी हो गया, खाना भी नहीं मिल पा रहा है, तो क्या होगा, फूड इनसिक्योरिटी में एक महत्वपूर्ण रोल निभाते हैं, क्योंकि किसी भी सिचुएशन में खाना ना मिलना इज फूड इनसिक्योरिटी। चाहे आप एसटी हो, एससी हो, पैसा नहीं है तो ले खरीद ही नहीं पाओगे।
नेक्स्ट आते हैं। सो, आपके सामने ये कैटेगरी है जिन जिनको नहीं मिलता, भाई साहब मैं क्या ही तारीफ करूं। हमारे देश में कितना ही कुछ हो जाए, कितने भी मॉडर्नाइजेशन आ जाए, कितने ही आप रेंज रोवर में घूम लो, बीएमडब्ल्यू में घूम लो, गरीब पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। गरीब की कोई स्थिति सुधरने वाली नहीं है। देश में इतनी सरकारें आई, इतनी सरकारें गई, लोगों से वोट उन्हीं से लिया, पर मुझे आप बताओ कितनों ने जेन्युइनली देखा है किसी गरीब को और उसका अपलिफ्टमेंट होते हुए? मैंने अपनी जिंदगी में किसी गरीब को अपलिफ्ट होते नहीं देखा, आज तक नहीं देखा। ये वादे, ये स्कीम ना जाने भैया कहां चल रही हैं। अगर जिस दिन गरीब खत्म हो गया, जिस दिन गरीब खत्म हो गया, चोरी, डकैती, लूटमार, ये छोटे छोटे जो क्राइम्स जो आपको परेशान करते हैं बात बात पे, क्योंकि भाई साहब आप अपने घर से बाहर ही नहीं जा सकते, ये बंद हो जाएंगे। क्यों बंद हो जाएंगे? जब लोगों के पेट में खाना होगा ना, तो लोग काय को डकैती करेंगे यार, किस लिए कर रहे हैं? इनकम सोर्स, इधर इनकम के और भी सोर्स है उनके पास। मैं एक ऐसी जॉब बताता हूं आप लोगों को, एक ऐसी जॉब बताता हूं मैं आप लोगों को कि आप अंदाजा लगा लेंगे। और मैंने ये बहुत बार बोला भी है और मैं आज फिर आपको बता रहा हूं, एक ऐसी जॉब जो बहुत वेल रेप्यूटेड है, बहुत वेल रेप्यूटेड है, मैं नाम नहीं लूंगा यहां पे, बट आपको एग्जांपल समझ में आ जाएगा उससे। बहुत वेल रेप्यूटेड है, उसकी तनख्वाह भी काफी अच्छी है, परमानेंट जॉब है, फिर भी वो इंसान वसूली करता है, फिर भी वो इंसान वसूली करता है। कहीं पर खड़े हो जाए तो फ्री में वो सामान लेता है और जब तक वहां खड़ा रहता है ना, तब तक वहां से खाता पीता रहता है। तो क्या वजह है भाई साहब? क्या इनकी तनख्वाह में कमी है, या इनको बोला ही यह गया है कि ये आप करिए, या ये लोग चाहते ही ये हैं कि तनख्वाह भी रहे, खाना भी फ्री रहे और सब सही चलता रहे। सो ये किस कैटेगरी की इनसिक्योरिटी है भाई साहब? यहां तो अवेलेबिलिटी है, सब कुछ है, फिर भी तो आप समझ सकते हो कि इन लोगों की स्थिति उनसे कितनी बुरी होगी। सब कुछ होने के बाद भी वो अपने आप को इनसिक्योर कहते हैं, फूड इनसिक्योर है हम। So they have low land productivity. S T S C OBC देश के इनकी प्रोडक्टिविटी बहुत लो है। एक रीजन यह है कि इनके पास जमीन ही कम है। दूसरा यह है कि इनको इतनी सुविधाएं उठाने के लिए जो चीज चाहिए, जो धन चाहिए, वो धन ही नहीं है, वो पैसा ही नहीं है। सो पुअर लैंड बेस क्यों है? Because क्यों है बच्चों, आपको मैंने बता दिया भाई साहब, इनकम कम है, लेस लैंड है, इसकी वजह से क्या होगा? More prone to food insecurity. तो ये हमेशा ही फूड इनसिक्योरिटी के रिस्क में बने रहेंगे। यहां तक क्लियर है? कोई प्रॉब्लम, कोई इशू बताइए भाई साहब।
मैं ये नहीं कह रहा, अगर आप में से कोई ये कह रहा होगा कि सर मेरे ऐसे कई फ्रेंड्स हैं जो S T S C OBC से हैं, बट वो मुझसे ज्यादा अमीर हैं, ये मुद्दा बहुत पुराना है यार। सोशली अलग चीज, एक्सप्लोइटेशन अलग होता है और इकोनॉमिकली अलग होता है। मेरा पर्सनल ये विचार है कि अगर इकोनॉमिक बेस पे डिवीजन मिले, इकोनॉमिक बेस पे कोटा मिले तो ज्यादा बेनिफिशियल होगा। अगर मुझे किसी समय पर कोटे की जरूरत थी और मैंने लिया और आज मैं इस लायक कैपेबल हो गया कि अब मैं सब कुछ अपने आप से कर सकता हूं, तो मुझे ऐसा लगता है कि मुझे कोटे को अब रिलीव कर देना चाहिए, मुझे छोड़ देना चाहिए। Because India में जो आबादी है, जब आप कहते हैं कि रिच रिचर हो रहा है और पुअर पुअरर हो रहा है, इसका रीजन ही यही है, जिसके भी हाथ में घंटी आई है ना, भैंस की घंटी, वो भैंस लेके ही चलता बना है। उसने फिर ये नहीं सोचा इस भैंस के दूध से और लोगों का भी काम चल सकता है। वो कहता है कि मेरे नाम पर आया था ये बिल, अब मेरी रहेगी जिंदगी भर। सो कहने का मतलब मेरा यह है कि जब भी आपको इकोनॉमिकली दिया जाएगा तो इसके बाद यह चीज हो जाएगी कि एक लिमिट के बाद जब आप उससे रिकवर कर जाओगे तो फिर दूसरे को वो मौका मिलेगा रिकवर होने का। बट चलो वो चीज बात की बात है, वो हमारी सोच है। माइग्रेटेड लेबर को भी दिक्कतें होती हैं। जो इंसान, जो लेबर अपने शहर को छोड़कर दूसरों के शहर में गया, माइग्रेटेड मींस एक जगह से दूसरी जगह जाना, माइग्रेशन। लेबर मतलब काम वाला, मजदूर। मजदूर जब बिहार से दिल्ली आया तो उसको सबसे ज्यादा फूड इनसिक्योरिटी रहेगी। रीजन ये है कि उसके पास यहां अपना ना खेत है और जो काम यहां करेगा उसकी गारंटी भी नहीं है कि उसको पूरे साल मिलने वाला है। बताइए सत्य वचन की नहीं? बताइए कितना परसेंट समझ में आ रहा है आपको? यही कि यही बताइए। A large proportion of pregnant and nursing mothers और चिल्ड्रन जिनकी उम्र पांच साल से नीचे है, they are also prone to food insecurity. जो माएं बच्चों को जन्म देने वाली हैं, जो मां अपने बच्चों को दूध पिलाती है और जो बच्चा पांच साल तक का है, उस पर सबसे ज्यादा रिस्क रहता है। क्यों रहता है कि जब आपके देश में गरीबी हो, आप फूड इनसिक्योरिटी के केस में हो, तो मां के पास जब खाने को नहीं है तो बेचा, बेटा जो है वो कैसे खली पैदा होगा बताइए, वो कैसे तंदुरुस्त पैदा होगा बताइए जरा। जब आप खाओगी तभी तो आपका बच्चा स्वस्थ पैदा होगा। जब आप पे ही खाने को नहीं है तो आपका बच्चा कुपोषण का शिकार होगा, मेल न्यूट्रिशन का शिकार होगा। So they are also prone to food insecurity. According to National Health and Family Survey, अगर मैं एनएचएफएस की बात करूं तो लगभग ऐसी काउंटिंग, ये जो कैटेगरी है मां दूध पिलाने मां और बच्चे की, ये लगभग 11 करोड़ के आसपास है ये पॉपुलेशन। अब बताइए भाई साहब, इस देश में इतनी पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम चलाए गए, इतने FOOD SECURITY के प्रोग्राम चलाए गए, इसके बावजूद ये 11 करोड़ कैसे खड़ा हुआ है नंबर? ये नंबर ऐसे ही खड़ा रहा है, काफी लंबे समय से चल रहा है, थोड़ा बहुत ही फर्क पड़ता है, बट जो लोग हमारे कंधों पर रखकर हमारे लिए पॉलिसी बना रहे हैं उनको कभी देखना भाई साहब। भारत में सबसे ज्यादा नुकसान इसी बात का है कि आप जब विदेश से कंपेयर करते हैं तो आप जो चीजें कंपेयर कर रहे हैं उनका बेस देखिए, वहां पे लोगों की इनकम ज्यादा है, यहां पे सर कम है। तो यह भी तो समझिए कि वहां की सरकार लोगों के लिए क्या करती है और हमारी सरकार हमारे लिए क्या करती है। रेड लाइट पे खड़े हुए ये जो लोग हैं, कहां से आए भाई, कहां से आए, कैसे आए, क्यों आए, ये सब किसी ने पूछा? सिर्फ इनको नजरअंदाज करने से देश अमीर नहीं होगा, देश में FOOD SECURITY नहीं आ सकती। आपको इन लोगों को काउंटिंग करनी पड़ेगी, वरना ये 11 करोड़ ये भी बने रहेंगे। और इसके अलावा जो डेस्टिट्यूट बेगर हैं, जो बेसहारा गरीब भिखारी हैं, वो भी काउंटिंग कभी कम नहीं होने की। इसीलिए हम इस चैप्टर को समझ रहे हैं कि क्या किया जा सकता है। एक्चुअल में जो आप पढ़ रहे हो, मुझे ऐसा लगता है ये केवल बुकों तक ही नॉलेज रह जाती है, प्रैक्टिकली इसको अप्लाई नहीं किया गया है। सो नेक्स्ट आते हैं, largest number of food insecurity people की बात करें तो वो कहां कहां है? उत्तर प्रदेश में eastern and south eastern part, Bihar, Jharkhand, MP, Maharashtra, Orissa, West Bengal, Chhattisgarh, ये वो इलाके हैं, ये वो राज्य हैं देश के जहां पर फूड इनसिक्योरिटी पाई जाती है और अनफॉर्चुनेटली इनमें पॉपुलेशन भी बहुत ज्यादा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हंगर तो आती है भाई साहब, फूड इनसिक्योरिटी ना हो तो बनती है समस्या हंगर की। दो मिनट में मैगी जरूर बन जाती हो, मेरी बात याद रखना बच्चों, दो मिनट में मैगी जरूर बन जाती होगी पर किस्मत नहीं बनती है। दो मिनट में मैगी बन जाती है पर किस्मत नहीं बनती है। कहां से कहां तक जाना है ये सफर घर बैठे गूगल मैप पे दिया जा सकता है, मतलब देखा जा सकता है, पर गरीबी को मिटाने का जो मैप है ना, वो अभी तक दिखा भी नहीं है, वो अभी तक दिखा भी नहीं है लोगों को सही से कि कैसे हटाया जाए।
और कई बार एक कमेंट और बोल देते हैं बच्चे, सर मैंने किताब भी नहीं उठाई है, मैंने किताब भी नहीं उठाई, मैंने गाइड भी नहीं पढ़ी, मैंने सैंपल पेपर भी सॉल्व नहीं किया, फिर भी मेरे मार्क्स जो है ना 96% आ गए। तो भाई साहब ये जो हकीम बाबा की पुड़िया आपने बनाई हुई है ना, ये जो हकीम बाबा की पुड़िया आपके पास है, इसे पूरे देश में फैला दो, पूरे देश में फैला दो। कैसे? अरे बच्चों को नहीं देनी है, बिखेर दो, जो नहीं पढ़ रहे हैं एटलीस्ट वो पढ़ लेंगे, बाकी को तो हम संभाल ही रहे हैं। आप इनकी चिंता छोड़ दीजिए, इनको सलाह देने से कोई फायदा नहीं है, इनके सलाहकार हम हैं, और हम अड़ गए तो बाकी सब गड़ गए, घर नहीं गड़ गए, जमीन में गाड़ दिए। फिर क्या चली टीचर के सामने किसी, बताओ टीचर सबसे बड़ा हथियार है कि नहीं? आपके माइंड को शेप करना, आपके फ्यूचर को शेप करना हमारे हाथों में है। इसीलिए मैं एक बात आपसे कहना चाहूंगा, अगर कोई बच्चा चीटिंग का शौक रखता है, चीटिंग, नकल, ये क्राइम है पहली बात तो, स्कूल क्राइम है, और इसे बड़े तर्ज पर जो है डकैती माननी चाहिए। किसी के शब्दों को चुराया है आपने, किसी के वर्ड्स को चुराया है आपने, तो अच्छी बात कैसे हो सकती है? इसीलिए मैं कहता हूं कि बिना स्याही के कलम किस काम की, बिना स्याही के कलम किस काम की, और जो नकल की वो मेहनत किस काम की, वो तो दूसरे के नाम की, वो दूसरे के नाम की। इसलिए कभी नकल मत करना, मेहनत के साथ करो, चाहे बेशक फेल हो जाओ एक बार, कोई फर्क नहीं पड़ता। जीवन में सीख हमेशा मिलती है, ठीक है। सो आते हैं भाई साहब, हंगर भी एक फूड इनसिक्योरिटी की निशानी है, क्योंकि भूखमरी तभी आती है जब खाना नहीं होता है। So the attainment of food security means, क्या मतलब है फूड इनसिक्योरिटी और सिक्योरिटी का? फूड इनसिक्योरिटी वो है जो आपने अभी तक सब कुछ पढ़ा, जहां सब दुख दुख था, और FOOD SECURITY वो है जहां पर हम क्या कह रहे हैं कि कंप्लीट एलिमिनेशन किया जाना चाहिए किसका, आज जो भूखमरी है, the present situation of hungerness and the future also, भविष्य में जो आने वाली है, reducing the risk of future hunger. आज लोगों को पैसा ही पैसा दे दिया, लोग पागल हो गए। इसका एक एग्जाम्पल और देता हूं आपको, मेरी जिंदगी में एग्जाम्पल ही एग्जाम्पल है भाई साहब, और कुछ बची नहीं जिंदगी में, है ना। सोचते होंगे सर कितने एग्जाम्पल लेके आते हैं। मेरे कुछ मित्र ऐसे, अचानक से जमीन महंगी हो गई और उन्होंने बेच दी, और फिर आगे भाई साहब फॉर्च्यूनर पे, और एक दिन हमसे शादी में मिलता है रेमंड के कुर्ते कोट पैंट पहन के, कुर्ते पजामे तो आते नहीं है, रेमंड के कोट पैंट पहन के, और नीचे था स्पोर्ट्स शूज। मैंने भी बोल दिया भाई साहब बहुत खूब, चलो ये तो दर्शा दिया आपने कि आपका पुराना स्टाइल अभी भी बाकी है, पर यह तो बताइए जनाब आपकी प्रॉपर्टी कितनी बाकी है।
भाई साहब बोल बैठे क्या यही तो बेच के मैंने गाड़ी ली है, यही बेच के मैंने गाड़ी ली है, अब मेरे पास कुछ नहीं बाकी है। सो हंगरनेस का मतलब यह ना हो जाए कि आप आज बहुत पैसा ही पैसा बांट दो, सारे अमीर हो गए और कल बेचारे भूखे पड़े हुए हैं। तो भविष्य को भी ध्यान में रखना है। Attainment of present and future is very necessary. So complete elimination चाहिए आज से लेकर आने वाले समय तक भी। सो हंगर क्या कहता है? Hunger has chronic and seasonal dimension. Hunger बोला भाई साहब मेरे दो हिस्से हैं, मैं दो रूपों में पाया जाऊंगा, मैं दो फॉर्म में मिलता हूं। वो दो फॉर्म क्या है? एक तो आपकी क्या है बच्चों, क्रॉनिक, और एक है आपकी सीजनल। मतलब कि आप समझ लो, क्या समझोगे भाई साहब बताइए। एक है क्रॉनिक और एक है सीजनल। सर ये क्या होती है, नाम समझिए। क्रॉनिक बड़ी घातक है, जब इंसान के पास पैसा ही नहीं हो खरीदने के लिए, सो वो मरेगा मरेगा भूखा। वहीं सीजनल क्या है, आपके पास पैसा तो है पर कम है। अब ये कम कैसे आया? कम ऐसे आया कि साल में आप छह महीने में काम मिलता है और छह महीने नहीं मिलता है। तो अब इस बचे हुए छह महीने से आप खाना खरीद के पेट भरोगे, उस छह महीने से अपने उस फ्यूचर को सेव करोगे कि आगे मुझे कुछ नहीं मिलने वाला है। सो क्रॉनिक एंड सीजनल का फर्क देख लीजिए। Poor people suffers from this. मैं यूं कह रहा हूं सीजनल भी इसी से सफर करते, कोई नई बात नहीं है। नई बात बताइए। So when they are not able to get adequate diets in terms of quantity and quality, जब एक इंसान को अच्छा खाना और अपनी मात्रा में, मान लीजिए किसी को दो रोटी खानी है, आप आधी रोटी दे रहे हो, वो भी कैसे गेहूं की, एरे गेरे गेहूं की, मतलब ऐसे ही थर्ड क्वालिटी, और एक बार शरबती आटा का मतलब रोटी खा रहे हो। So when they are not able to buy proper quantity and quality, तो वो आते हैं क्रोनिक डिसीज में, मतलब क्रोनिक अपनी हंगर में। सो क्यों हो रहा है ये ऐसा? Because of low income. भाई साहब पैसे ही नहीं है तो क्या करोगे बताओ? जब पैसा नहीं होता है तो आपके पास समय वेस्ट होता है। जब किसी इंसान के पास पैसा नहीं होता है तो उसका समय बहुत वेस्ट होता है। सर बताइए कैसे? मेरे पास एग्जाम्पल है। मैं अगर अपनी बताऊं तो मेरी इच्छाएं बहुत हैं, मेरी क्या दुनिया में सबकी इच्छाएं बहुत हैं। अब मैं चाहता तो हूं कि ये हो वो हो ऐसा हो वैसा हो, सो ऐसे ही मैंने एक गाड़ी खरीदने गया मैं, अभी कुछ समय पहले की बात है, लगभग एक साल हुआ है। तो मेरे पास जो पैसा था, जो उसका फ्रेम था, फर्स्ट ऑफ ऑल तो डिसाइड ही नहीं था, क्योंकि भाई साहब पता ही नहीं है, खुद से ले रहे हैं, पहले अपने घर वालों से बिना मतलब ऐसा ही स्टाइल करके एकदम दिखा के कि हमने बहुत कुछ पा लिया, पाया कुछ नहीं है, अभी बहुत समय बाकी है। सो मैं गाड़ी लेने गया और मैंने हर कंपनी की गाड़ी ढूंढी, अपने बजट को शूट किया कि मिल जाए मिल जाए मिल जाए, नहीं मिली। अंत में क्या हुआ कि मैंने एक चीज देखी कि जो डिस्काउंट बेनिफिट मिलने थे वो सब तो मैंने अभी के पेट्रोल में गंवा दिए, अभी इतना पैसा लगाते ढूंढते ढूंढते, और ये हो क्यों रहा है? ये इसलिए हो रहा है कि मेरे पास इनकम कम है। तो जब इंसान, इंसान के पास पैसा कम होता है तो उसका दिमाग बहुत चलता है, एनर्जी वेस्ट, पेट्रोल वेस्ट। तो इन लोगों के पास एजुकेट खाना नहीं मिलेगा क्योंकि इनके पास पैसा ही नहीं है। तो इनका दिमाग बहुत चलेगा कि यार थोड़ा मिल जाए, आगे भी बचाना है, वो सब समस्याएं ये फेल, फेस करेंगे। सीजनल हंगर क्या होता है? When a person is unable to work for the entire year. Seasonal, मौसम का, मौसमी भूख। मौसमी भूख मतलब वो मौसमी संतरा वाली भूख नहीं है। मौसमी भूख का मतलब यह है कि आपको कुछ वर्ष काम मिला, आपने अच्छा खाया, जिस वर्ष नहीं मिला, जिस समय नहीं मिला, आपके तोते उड़ गए, तोते उड़ गए, तो आप कैसे रहोगे भाई साहब आगे, वो भी डर रहता है। सो आपने देख लिया हंगर दो तरीके की हो गई, chronic hunger and seasonal hunger. Chronic hunger जहां पे पैसा ही नहीं है इसलिए सामान नहीं है, और अगले वाले यानी सीजनल में काम ही नहीं है तो पैसा ही नहीं है। Seasonal hunger is related to cycles of food growing and harvesting. Seasonal hunger की बात करें तो यह भी रूरल एरिया में पाई जाती है और ये चक्र साइकिल है ग्रोइंग एंड हार्वेस्टिंग की। मतलब कुछ इंसान को एकदम तो जब फसल उगाते हैं तब मालिक बुलाता है लेबर को, या फिर तब बुलाता है जब काटना होता है। बीच के समय पे वो अपनी मैडम के साथ घूमकर समय देख लेता है, मैडम देखिए ये हमारे फार्म्स हैं। सो या तो एंड पे मिलेगी नौकरी या फिर स्टार्टिंग में मिलेगी नौकरी, समझ रहे हो आप? So seasonal hunger is prevalent in rural areas. मैंने आपको बोला गरीबी ज्यादातर शहर में नहीं होती है, गांव में होती है। And where people generally do not get work for the full year. Seasonal employment indicates ही इस बात से होती है कि आपको साल के पूरे, मतलब पूरे साल में महीने भर में काम नहीं मिलने वाला है। समझ रहे हो आप? ठीक। तो सॉल्यूशन क्या है? India is aiming at self sufficiency in food grains since independence. इस गरीबी को देखते हुए हिंदुस्तान शुरू से एक्टिव है सिंस इंडिपेंडेंस। जब से देश आजाद हुआ है भूखमरी स्टार्ट थी शुरुआत से ही। तुम्हारी फर्स्ट प्रायोरिटी FOOD SECURITY को लेके ही थी।
गरीबी मिटाना हमारा प्रथम लक्ष्य था हमारे फर्स्ट फाइव ईयर प्लान्स में भी। सो सरकार ने बहुत सारी स्कीम चलाई। सो इंडियन पॉलिसी मेकर्स ने अडॉप्ट किए बहुत सारे तरीके जिससे क्या किया जा सके, सेल्फ सफिशिएंसी को पाया जा सके। सेल्फ सफिशिएंसी मतलब आत्मनिर्भरता, और आत्मनिर्भरता का मतलब किसमें? फूड ग्रेन्स में। देश में इतना अनाज हो भाई साहब कि कोई भूखा सोए ना। दो वक्त की रोटी की जगह एक वक्त की रोटी और एक्स्ट्रा खा ले और मेरे लाले प्यार से सो जा आराम से बिना किसी टेंशन के। ये हमारी सरकार के लिए प्रथम लक्ष्य था, फर्स्ट जो है मिशन थी। सो india ने एक अडॉप्ट की थी एक ऐसी स्ट्रेटेजी फूड ग्रेन्स की क्वालिटी को बढ़ाने के लिए, फूड ग्रेन्स की क्वांटिटी को बढ़ाने के लिए। ऐसे ही एक आया था जिसका नाम था ग्रीन रेवोल्यूशन। ये जो ग्रीन रेवोल्यूशन है विश्व में भी था, यानी वर्ल्ड में भी हो रहा था और india में भी। जो वर्ल्ड में किया उनका नाम था Norman Borlaug. Father of green revolution in the world is Norman Borlaug and the father of green revolution in India is M S Swaminathan. Green revolution का मतलब दो फसलों का फायदा, in short rice and wheat. जब आप आगे इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि इस ग्रीन रेवोल्यूशन ने बाकी क्रॉप्स को थोड़ा सा बेइज्जत कर दिया। थोड़ा सा बेइज्जत कैसे कर दिया कि जब ग्रीन रेवोल्यूशन पे सरकार को जोर दे रही है, सरकार जोर दे रही है, उधर किसान उगा रहा है, तो कहीं ना कहीं फोकस हो गया फिर दो क्रॉप और सरकार के बीच में। किसान अब थर्ड क्रॉप के बारे में सोच ही नहीं रहा है, सोच ही नहीं रहा है। तो ये जो क्रॉप है आप देखोगे बाजरा, मक्का, जो कोर्स ग्रेन होते हैं वो हम जैसे लोगों के यानी गरीब के लिए बने हैं। जो राइस चावल थे उस समय वो अमीरों की दास्तां थी, अमीरों का खाना था। सो गरीबों के लिए जब खाना प्रोड्यूस नहीं होगा तो गरीब फूड इनसिक्योरिटी में रहेगा। That means एक तरफ आपके पास होंगे अनाज के भंडार, पर मेरा गरीब बीमार है अभी भी। क्यों बीमार है? क्योंकि उसके पास वो खाना नहीं है। जो वो खाना खरीद सकता है, जो वो अफोर्ड कर सकता है, वो तो किसान प्रोड्यूस ही नहीं कर रहा है। सो आप देखोगे कि फूड ग्रेन्स की मात्रा बढ़ती रही, पर फिर भी कहीं ना कहीं लोग जो है भूखमरी से मर रहे थे। अब ये तो वही वाली बात होगी भाई साहब कि आपकी शादी बहुत अच्छी हो गई पर आपके कर्म फूट गए। क्यों? पत्नी खाना नहीं देती है, पत्नी कपड़े नहीं धोती है, पत्नी आपको धो देती है। ज्यादा बोलता है ऐसा मुंह में चकरा बेलन डाला और घुमा दिया तुम्हें, फिर तुम कहोगे मम्मी मार दिया, मम्मी मार दिया।
सो किस्मत बहुत जरूरी है, इनकी किस्मत इस मामले में नहीं रही। और ग्रीन रेवोल्यूशन की एक बदकिस्मती हिंदुस्तान के लिए, india के लिए यह थी कि इसका जो बेनिफिट है वो कुछ स्टेट को मिला। यूपी, हरियाणा, यूपी पूरी भी नहीं है, western UP, parts of Haryana, Punjab, इन एरियाज को ज्यादा रहा। सो यहां के किसान क्यों खरीद पाए? क्योंकि यहां के किसानों के पास अफोर्डेबिलिटी के रास्ते थे। पूरे india में ग्रीन रेवोल्यूशन का इंपैक्ट एक जैसा नहीं रहा है। तो आप यही आगे देखोगे कि वर्ल्ड में फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन किसे कहते हैं बच्चों? नॉर्मन बोरलॉग को। किसको कहते हैं बच्चों? नॉर्मन बोरलॉग को। और india में किसको कहते हैं? एम एस स्वामीनाथन को। ठीक है, क्लियर है यहां पे? चलो नेक्स्ट देखते हैं। इंदिरा गांधी जिस समय प्रधानमंत्री थी, उन्होंने इस बात का प्रत्यक्ष प्रमाण देखा है उन्नीस सौ अड़सठ के समय में कि किस तरह ग्रीन रेवोल्यूशन जो है भारत में फूड ग्रेन्स की प्रोडक्शन को बढ़ा रहा था। इस पॉजिटिविटी से मैडम खुश हो गई और खुश होके रिलीज करती हैं। क्या? एक स्टैंप रिलीज कर दी। ये जो स्टैंप है, कहां है हमारा स्टैंप? हमारी स्टैंप ये रही है। ये जो स्टैंप है बहुत पहले आपने पोस्ट ऑफिस में देखी होगी, चिट्ठियों पे लग के जाती थी। यह निशानी थी इस बात की कि india में जो एक गेहूं है वो देखिए उग रहा है, उत्पादन जो है वो उग रहा है। 1951 में जब हम बिल्कुल आजाद हुए उस समय इतनी प्रोडक्शन थी और आज इतनी है। ये बाकायदा प्रदर्शन किया गया, दिखाया गया और स्पेशल स्टैम्प इश्यू होती है जिसका नाम था वीट रेवोल्यूशन इन जुलाई 1968। और ये क्या प्रूफ थी? Impressive growth of green revolution की। भाई साहब खुश कर दिया जी, जी खुश कर दिया ग्रीन रेवोल्यूशन ने प्रधानमंत्री जी का। और एक तरफ अभी भी दुख चल रहा है भाई साहब, वो दिखेगा, वो आगे भी देखोगे। Later the success of wheat was copied in rice. Initially green revolution का जो बेनिफिट है was completely devoted to wheat only, वो केवल वीट को मिल रहा था। धीरे धीरे लोगों ने गेहूं से जब रास्ता थोड़ा सा मोड़ा तो चावल भी इसी रास्ते पे आ गया और चावल को भी जो है देखने को मिला। But the proportion of increase in food grains was disproportionate. मैंने आपको अभी बता दिया, केवल उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब से हिंदुस्तान नहीं बना है। हिंदुस्तान का मतलब हिंदुस्तान के सभी राज्य, सभी यूनियन टेरिटरीज हैं और वहां पर फूड ग्रेन्स ड्यूरिंग 1960s proportionate मात्रा में नहीं था, अनइक्वल था, डिस्प्रोपोर्शनेट था।
ये ड्रॉबैक्स हैं ग्रीन रेवोल्यूशन के। और भी ड्रॉबैक्स देखोगे, जैसे कि आपका लैंड का डिग्रेड हो जाना, इतनी अच्छी फसल करने के लिए, इतने बढ़िया गेहूं और चावल बनाने के लिए आपको हाई क्वालिटी ऑफ पेस्टिसाइड्स चाहिए, फर्टिलाइजर चाहिए, वाटर बहुत ज्यादा चाहिए। तो जब जमीन में ये सब जहर जाएगा तो धरती रोएगी ना साहब, धरती तो रोएगी। सो वो समस्याएं भी हम नहीं पढ़ रहे हैं। So the highest rate of growth कहां देखने को मिली? डिसप्रोपोर्शनेट तो मिल गई, उसका सबूत ही यही है कि एमपी और यूपी में इतनी ग्रोथ और बाकी में नहीं है। सो एमपी यूपी में, क्योंकि आप देखोगे ये जो एरिया india का ऐसा, पंजाब हरियाणा आपका यूपी एमपी, इस एरिया में ज्यादा मिली। और हाईएस्ट ग्रोथ जो हुई वो कहां हुई? 44 टन यूपी में और 30 टन एमपी में। ये डाटा है साहब 2015-16 का बच्चों, जहां ये बताता है कि यूपी एमपी में ग्रीन रेवोल्यूशन का जो बेनिफिट है वो बहुत मिला, यूपी में स्पेशली गेहूं का लेके और एमपी में चावल को लेके। वेस्ट बंगाल और यूपी की बात कर लें तो वेस्ट बंगाल ने चावल देखे कितने प्रोड्यूस किए और यूपी ने भी चावल लगभग जो है साढ़े बारह, ट्वेल्व पॉइंट फाइव मिलियन टन जो प्रोड्यूस किया। आप देख सकते हो कि कैसे डिसप्रोपोर्शन चल रहा है। सो FOOD SECURITY तो भाई साहब जरूरी है ही है। क्यों जरूरी है वो हम सब अभी पढ़ते आ रहे हैं, गरीबों को देख रहे हैं। So India has become self sufficient during the last thirty years. क्या india फूड सिक्योर हो चुका है? अब हम क्या पढ़ रहे हैं बच्चों? FOOD SECURITY. क्या india खाने के मामले में फूड सिक्योर हो चुका है? जो अभी तक हमने समस्याएं देखी क्या वो नहीं है? So explain food security in India अगर आ जाए तो यहां से स्टार्ट कर दीजिए ना कि during the last thirty years India has become self sufficient in food grains because of variety of crops. पिछले साहब, पिछले दशकों में होता था ऐसा कि गेहूं और चावल, अब तो आपको पता ही है cross breeding, high yielding variety wheat seeds हैं। अब तो अदर जो क्रॉप्स को भी अपनाया जा रहा है, कमर्शियल क्रॉप्स जिनसे पैसा तुरंत मिलता है, जूट, कॉटन, देखा है ना ब्रिटिशर्स की कहानी आपने पता ही है। सो अदर क्रॉप्स को भी कर रहे हैं। So the availability of food grains ensured by the careful food security system. Bharat सरकार ने ऐसे ऐसे सिस्टम, ऐसे ऐसे तरीके, प्रोविजंस बनाए ताकि देश में भूखमरी ना रहे। इसके लिए दो चीजें लॉन्च की। दो चीजें क्या थी भाई साहब? एक तो बफर स्टॉक क्रिएट करा, दूसरा पीडीएस सिस्टम स्टार्ट किया। पीडीएस मतलब public distribution system, in short ration की दुकान। लाला जी, राशन की दुकान की कहानी मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आप सभी जानते हो। एक कार्ड होता है, लेके जाते हैं और अपना गेहूं चावल लेके और केरोसिन लेके चले आते हैं। पर यह मैं बता दूं, सोशल इश्यूज के कारण केरोसिन को बंद कर दिया गया। लोग केरोसिन का नाजायज फायदा उठा रहे थे।
ठीक है, बफर स्टॉक क्या होता है? बफर मतलब एकदम भैया खाना पीना जो कहते हो शादी में कहते नहीं बफर से बफर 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 स्टॉक मतलब खाने का बहुत ज्यादा स्टॉक। और किस खाने का? मेनली गेहूं और चावल का। दुनिया खाना चाहती है, खिला रहे हैं। आज आप देख लीजिए आपके खाने में आप आज क्या खा के आए हो, गेहूं की रोटी या चावल? किसी ने मक्का खाया क्या बताइए? मेज खाया किसी ने? बाजरा खाया क्या? खाया किसी ने? नहीं खाया। सभी इसको मांग रहे हैं। So procured by the government. Government क्या करती है, लोगों से यानी किसानों से गेहूं और चावल को ले लेती है, क्योंकि अब बफर क्रिएट करना है। बफर कैसे क्रिएट होगा? क्या किसान इसे फील्ड में रख के बैठेगा? क्या रख के बैठा तो बारिश आई तो गेहूं सड़ जाएगा, गल जाएगा। तो सरकार किसानों से ले लेती है। तो यह जिम्मा किसको दिया गया है? एफसीआई को। देश की एक संस्था है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ india, भारत सरकार की एक यूनिट है, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। कहां है इसका हेडक्वार्टर बच्चों? न्यू दिल्ली में। एफसीआई जाती है किसानों के पास, फूड परचेस करती है, फूड ग्रेन्स यानी कि आपका वीट एंड राइस। किससे? किसानों से। और कब खरीदती है साहब? सरप्लस प्रोडक्शन पे खरीदती है। सरप्लस प्रोडक्शन मतलब एक किसान पे 100 टन गेहूं पैदा हो गया, 2 टन 3 टन वो अपने खाने के लिए रखता है, बाकी का एफसीआई उससे प्रोक्योर कर लेगी, ले लेगी फ्री में। है, ऐसे कैसे दे देगा किसान, ऐसे कैसे दे देगा? तो इसके लिए प्राइस डिसाइड होता है। उस प्राइस को क्या कहते हैं आप देखोगे आगे, आगे आप देखोगे उसे कहते हैं एमएसपी। जब एफसीआई किसानों से फूड प्रोक्योर करती है तो एक पहले से जब फसल बोई जाती है उसी समय एक प्राइस डिसाइड हो जाता है चीज का। मतलब इस साल गेहूं बोवेंगे तो एमएसपी सरकार की तरफ से पहले डिसाइड हो जाएगी। भाई साहब इसका क्या फायदा है? पहले से पहले ही एकदम टॉप टॉप की कहानी बता रहे हैं सर। तो डेप्थ की कहानी यह है कि सरकार इसलिए पहले से प्री डिसाइड प्राइस करती है ताकि किसान मोटिवेट रहे कि हाँ देखो मैं इसको इस फसल को उगाऊंगा तो मुझे फायदा मिलेगा, तो प्रमोट होते रहते हैं। So farmers are paid pre announce prices for their crops. गेहूं की एक बोरी भाई साहब 500 की बिकेगी, बताओ क्या उगाओगे, चावल गेहूं क्या उगाओगे? किसान कहेगा चावल उगाऊंगा, मैं पागल वागल हूं क्या? बेटा बोलो नहीं पापा दाल उगाएंगे। पापा ने क्या करा, ले चावल की बात कर रहा है यहां पे, देख नहीं रहा तेरे ब्याह के लिए तेरी पढ़ाई के लिए इतना पैसा लगेगा, गेहूं उगाते थे तो सब गेहूं उगा रहे हैं।
तो किसानों को पहले से पहले ये डिटरमाइन, ये फोकस किया जा रहा है कि आप भाई साहब ये उगाइए और इसके लिए आपको क्या मिलेगा, एक प्राइस जो पहले से तय है, उसका नाम है मिनिमम सपोर्ट प्राइस। ये एक प्राइस है, आप अगर हमें गेहूं बेचेंगे तो ये प्राइस तो हम दे देंगे, इससे ऊपर अगर आपको कहीं मिलता है तो आप बेच लीजिए। ये मुद्दा भी बीच में किसानों का चला था। सरकार का कहना यह है कि ये एमएसपी है, इससे नीचे हम नहीं गिरने देंगे आपको, इतना हम दे देंगे, इससे ऊपर आपको जो दे आप वहां बेच लीजिए। So MSP, who declared MSP? By the government of India. हर साल सरकार ये डिसाइड करती है कि क्या एमएसपी रहेगी, वेरी करती है। जब भी सोइंग सीजन आएगा बोने का, किस लिए? To promote the raising of production of these crops. जो वीट एंड राइस हैं इनकी प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए सरकार करती है। अब हर सरकार करेगी तो हर किसान ये करेगा, वो आएगा भाई, मानते हो कि नहीं मानते हो? और जब यही यही उगेगा तो गरीब का क्या होगा भाई साहब? और यही उगता रहा तो इनका तो स्टॉक क्रिएट हो जाएगा, इनका तो भैया एक्सेसिव अमाउंट क्रिएट हो जाएगा, फिर फैलेंगी, फिर बिगड़ेंगी चीजें, तो वो भी आप देखोगे। सो परचेज करती है फूड ग्रेन्स और उनको स्टोर कहां कर देती हैं? ग्रेनरीज में, अनाज के जो गोदाम होते हैं उनमें। सरकार किसान के पास गई, उसको एमएसपी बता दिया, यह है पैसा, ले पैसा, दे अनाज, ले गए स्टॉक में। अब ये, ये भैया स्टॉक बना क्यों रहे हैं? हम तो इतना नहीं खाते सर जी, हमारे तो वही दो रोटी लगती है। हम बताइए जी क्या कर रहे हैं इतने गेहूं का लेके? कहा ससुरा रोटी पैक कर करके विदेश में बेच रहे हैं क्या? क्या कर रहे हैं इतने गेहूं का? देखो ध्यान से क्या होता है इसका, क्या रीजन है। ये गेहूं अनाज बांटा जाता है कहां पर? जिन एरियाओं में इस अनाज की कमी है। मैंने अभी बताया गेहूं और चावल पर्टिकुलर एरिया में ज्यादा उगते हैं, तो जिन एरिया में या तो उगते नहीं या कम, वहां तो कर दो। आप क्या चाहते हो देश में जैसा खाना रहे कि नहीं रहे? बताइए, बताइए रहे कि नहीं रहे? आप यहां से अगर साउथ इंडिया गए और अगर आपको गेहूं चावल नहीं मिला तो आप फटफड़ा के मर जाओगे। रीजन ये है कि आप अपना खाना ही खाना चाहते हो, इसीलिए विदेश में भी रोटी मिल जाती है, विदेश में भी चावल मिल रहा है, विदेश में भी बाजरे की रोटी भी आई है, हाल फिलहाल में तो गोलगप्पे भी बिकते हैं। सो सरकार इस प्राइस को लोगों को कैसे देगी? मुफ्त में दे देगी। आइए आइए, फ्री की सरकार है, फ्री गेहूं, फ्री चावल। तो सरकार ऐसे खाने को लेके कुछ पैसा लेती है, नॉमिनल प्राइस लेती है, फ्री भी देती है, ऐसा नहीं है, बट वो एक सेक्शन को देती है पर्टिकुलर। सो उसे देती है इशू प्राइस पे, उन एरियाओं में देती है। कैसे? इशू प्राइस पे पुअर सेक्शन को। और इशू प्राइस कैसा होता है? मार्केट में मान लो सौ चल रहा है तो सरकार कहती है कि दस दे दो। इशू प्राइस होता है basically lower than the market price. जो भी पैसा मार्केट में चल रहा है उससे कम पे मैं तुम्हें दूंगा और मेरा नाम है सरकार।
आइए फिर एक और चीज बनाई, पीडीएस। पीडीएस का मतलब बच्चों सीधा सीधा है राशन की दुकान, लाला जी की दुकान, जिसका काम क्या है? फूड ग्रेन्स को बांटना। ए, सर हमने तो केरोसिन भी देखा है, देखा है, हम कौन से मना कर रहे हैं भाई साहब। अगेन बफर स्टॉक में जो खाना आया था उसको कौन लाया था? एफसीआई। पीडीएस में जो गेहूं अनाज से, गेहूं अनाज जो किसानों से आ रहा है वो भी तो एफसीआई ला रही है। तो अगर राशन की दुकान की बात करें तो साढ़े पांच लाख राशन की दुकानें हैं india में एक डाटा के अनुसार। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है बताइए भाई साहब, बताइए। रात के कुछ तो समय हो रहा है, ये नहीं बताऊंगा, ये नहीं बताऊंगा भैया। ये जो राशन की दुकान है इसकी भी एक कहानी है हमारे पास। एक समय था जब मैं सिक्स सेवन क्लास में पढ़ता था, नहीं सिक्स में नहीं और छोटा हूंगा शायद, फिफ्थ फोर्थ फिफ्थ में, इतना भी ज्यादा मतलब ऊपर नहीं था उस टाइम तो, तो राशन की दुकानें देखी हमने। राशन की दुकान हुआ करती थी और मेरे सामने कई लोग रिक्शा चलाते थे, तो वो लोग रिक्शे में रख के लोगों का सामान इधर से उधर ले जाते थे राशन की दुकानों से। और राशन की दुकान में बहुत लंबी भीड़ होती थी और इंसान बहुत सुबह जाके वहां खड़ा हो जाता था रिक्शे वालों के साथ। तो भाई साहब हम भी ले गए एक बार अपना रिक्शा, अपना रिक्शा मतलब सेल्फ का रिक्शा, वो जो बच्चों वाला होता है ना, रेड और पीले कलर में आते हैं, उसमें दो पैडल लगे होते हैं, ऐसे ऐसे चला के लेके जाते हैं। हालांकि उसमें गेहूं कुछ आता नहीं है, पर हम ठहरे लेबर आदमी, हमें लेबर बनने की बहुत शौक था बचपन से। हमारे पीछे उसमें एक बोर्ड लगी होती है, पीछे एक बाल बास्केट सी बनी होती है झूले में, डबल स्टैंडर्ड वाला, झूले में भी देख रहे हो स्टैंडर्ड रखते हैं हम, ऐसे मत समझना कि ऐसे फुकरा झूला कुमारा, बहुत मेहनती झूला एकदम अमेरिका से लाया हुआ। उसको लेके चल पड़े साहब हम, राशन की दुकान पे पहुंचे, बड़ी बड़ी लाइन लगी थी। तो हमने वहां कुछ देखा। अब मैंने वहां क्या देखा कि जो सेठ जी बैठे वो तो बहुत मोटे से हैं यार, हम बेचारे सिकड़े हुए, हम इस राशन को खाते हैं, हम तब मोटे नहीं हो रहे, और ये जो लाला जी हैं ये बेचारे आठ आठ घंटे यहां पे बैठे हुए हैं और ये हमसे कई गुना मोटे हैं। वजह जानने की तो बहुत इच्छा थी मन में, पर बड़े होके समझ में आई चीजें। क्या समझ में आया कि सरकार ने जो राशन की दुकानें खोली हैं, इस दुकानों से बेनिफिट जो है वो हर गरीब को नहीं मिलता। सीक्रेट बता रहा हूं, सीक्रेट क्या बता रहा हूं, अल्की सबको पता है ये बातें कि उस दुकान पे बैठने वाला सेठ लोगों को ये कहता है आज गेहूं चावल खत्म हो गया, अगले महीने आएंगे अब तब ले लेना। लोगों को लगता है हमारी किस्मत खराब है, कोई बात नहीं, इस महीने प्राइवेट दुकानों से सामान खरीद के काम चला लेते हैं। लाला जी रातों रात उस सामान को बड़े बड़े ट्रकों में उन चक्की वालों को बेच देते हैं जिन्हीं चक्की वालों से वो आदमी राशन खरीदने वाला था। और दो चार रुपए किलो मिलने वाले सामान अब उन्हें छत्तीस और चालीस रुपए किलो की रेट के हिसाब से मिल रहे हैं।
केरोसिन भी इसीलिए पहले आता था पर बंद कर दिया, हालांकि सोशल इश्यूज के कारण लोग उससे घर में हादसे कर रहे थे। सरकार लाख कोशिश कर रही है कि राशन की दुकानों पर गरीबों को सामान मुहैया कराया जाए, पर ये जो सेठ हैं बीच के, सरकारी दुकानों पर जो टेंडर राशन की दुकानें खोल लेते हैं, ये गड़बड़ कर रहे हैं। अब सचेत हो जाइए भाई साहब। राशन की जो दुकान है उसे फेयर प्राइस शॉप कहते हैं। क्यों कहते हैं बच्चों? क्योंकि इसका जो प्राइस होता है वो बहुत कम होता है। राशन की दुकानों पे आपको स्टॉक मिलेगा किसका? चीनी, शुगर केन, मतलब एक ही बात है भाई साहब, वो हम बोल देते हैं, मिठास ऐसी आ गई है। फूड ग्रेन्स, गेहूं, चावल, दाल, केरोसिन, चीनी कैसे मिलता है? जिस भी परिवार के पास राशन कार्ड होगा उसको गेहूं मिलेंगे। कितने भैया? 35 किलो गेहूं चावल मिलते हैं टोटल, 5 लीटर केरोसिन और 5 किलो चीनी। इससे एक गरीब का पेट नहीं भरता है साहब, पहली बात भरता नहीं है पेट। जिनको लगता है ना कि 5 किलो चीनी बहुत होती है, आइए चलिए हमारे घर, भाई साहब हम तो इतनी चीनी खा लेते हैं चम्मच खड़ी हो जाए, चाहे बेशक शुगर से मर जाएंगे, शुगर की समस्या हो जाए, शुगर नहीं शुगर की समस्या, शुगर से कैसे मर जाएंगे? कोई हम चीनी में वो मिला खा रहे हैं, शुगर से मर जाएंगे। पर हालांकि शुगर ऐसे होता नहीं है, इससे ज्यादा तो हम काम कर लेते हैं खेतों में। गांव का आदमी बहुत मीठा खाता है, बहुत मीठा, इतना सा शुगर नहीं होता उसको, इतना सा शुगर। शहर का आदमी एक चम्मच स्टाइल से खाएगा। मैंने सब बहुत सारे लोगों को देखा चीनी ना, इतना सा क्यूब होता है, एक छोटा सा बड़ा क्यूट सा क्यूब आता है आजकल। एक शादी में मैं गया, वहां पर ऐसे क्यूब रखे हुए थे भाई साहब, मैं आपको बताऊं, पहली पहली बार चीज देखी थी। मैं जिस इलाके में दिल्ली में रहता हूं उसके पास बहुत सारे विलेजेस हैं और ये वेस्ट दिल्ली द्वारका साइड आता है इलाका, जो भी जानते हो नजफगढ़ एरिया, रोहिणी, पश्चिम विहार, गांव साइड एरिया है, थोड़े ज्यादा ऐसे वैसे नहीं है। वो क्यूब देखे, मेरे को तो पहली बार दिखे कि चीनी के क्यूब आ गए। मुझे तो ऐसा लगा चीनी चिपक के गांठ बन के रख गई है, ये बंदा इसे काटेगा, तोड़ेगा, पीसेगा तब हमें देगा। पहली बार है ना, गरीब आदमी नई चीज देखी है, हजम नहीं हो रही है। सो मैंने वो क्यूब जो है चाय में डालने से पहले, बिलीव मी, मैंने वो खाए। अरे देखू तो सही असली है कि नकली है, ये तो आजकल देखा ही नहीं हमने, जमाने में बहुत कुछ बदलाव आ चुका है। खाए और दो चार रखे जेब में, भैया हम घर पे टेस्टिंग करेंगे। मेरे अंदर ये बहुत वो रहती है जिज्ञासा, इंक्यूसिटी बहुत है इस चीज को लेके। कोई चीज बाहर देखी, अगर वो भैया पैसे से खरीद कर उस पर प्रैक्टिकल हम करके अपने दिमाग की सेटिस्फैक्शन को पूरा कर ले, तो मुझे लगता है कि मैं ही साइंटिस्ट हूं दुनिया में। बस ले आया, अगले दिन वही स्टाइल से खड़ा हुआ, गिलास अपना तो गिलास चलता है, कप कप में कहां यार हम पीते हैं ऐसे।
कप नहीं था, ग्लास लिया अपना, फॉर्मेट चेंज हो गया है, नीचे केतली की प्लेट नहीं है अपनी, वही देसी प्लेट चल रही है, है ना। उसमें क्यूब, वो तो चम्मच से डाल रहा था ऐसा, वो एक कांटे वाली चम्मच होती है उसको उठा के अपना वही हाथ मतलब टप दो गए सीधा ऐसा मुंह पे, नाक पे दो से। हम देख रहे थे भाई साहब ये कैसे घुलेगी। अब सामने वहां शादी में देखते तो कोई यूं कहता अनपढ़ गवार है, low standard class people are wandering here, यहां घूम रहे हैं ये, और ये देख रहे हैं कि अचंबा मिल गया। ऐसी बहुत सारी चीजें मैंने सीखी हैं हाल फिलहाल दो तीन चार सालों में, बहुत कुछ नई चीजें सीखने को मिली। सो से लिया है हमने देखा भाई साहब गोला पीला अपना बढ़िया एकदम। उस दिन से महसूस हुआ कि जिंदगी में अगर किसी गरीब इंसान को सारी फूड की चीजें मिल जाएं जो वो चाहता है तो खुशी बहुत मिलेगी। पीडीएस में इंसान उम्मीद बहुत कुछ कर रहा है, ये मिले वो मिले सब मिले, पर मिलते नहीं है साहब। सरकार का मेन एम है कि आपको बेसिक फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करना, उसमें भी घपला है। सो पांच लीटर केरोसिन, पांच लीटर शुगर, पांच किलो शुगर। मेरी ये चीनी वाली कहानी अपने तक रखिएगा, कृपया करके अपने दोस्तों को मत बताइए, नहीं तो सोचेंगे कि अरे सर को तो मतलब चीनी वीनी भी नहीं पता। भैया क्या करें, ऐसे ही आदमी है थोड़े से। का, राशन कार्ड कितने तरह के होते हैं? राशन कार्ड तीन तरह के होते हैं। एक तो होता है अंत्योदय कार्ड, एक होता है बिलो पॉवर्टी लाइन कार्ड, और एक होता है भैया जो है अबव पॉवर्टी लाइन। मैं यहां पे लिख देता हूं, above poverty, below poverty line, और अंत्योदय तो है ही है। देश के गरीब से गरीब आदमी के लिए अंत्योदय होता है। पॉवर्टी लाइन होती है एक सरकार की बनाई हुई निर्धारित रेखा। ये पॉवर्टी लाइन है, मान लीजिए कि आदमी को जितना मिनिमम खाने के लिए कमाने के लिए चाहिए उससे कम कमाता है तो ये होता है बिलो पॉवर्टी लाइन। एक होता है अबव पॉवर्टी लाइन, और इससे ऊपर तो अमीर होते हैं फिर रिच। तो जो बिलो पॉवर्टी लाइन है ये वाले जो है उनको मिलता है बीपीएल का कार्ड, और जो इस एरो वाले लोग हैं उनको मिलता है अबव पॉवर्टी का कार्ड, या फिर इन दोनों से जो बच गए कैटेगरी के उनको। तो राशन कार्ड हो गए भैया तीन तरह के, एपीएल, बीपीएल और अंत्योदय कार्ड्स। अगर राशन की बात करें, राशन की दुकानें कब आई, तो ये राशन की दुकानें आप देखोगे, ये जब बंगाल में त्राही मची थी, फेमाइन आया था, उससे सरकार को सबक मिला कि खाने की जो मात्रा है वो हमेशा बनी रहनी चाहिए। सो इस राशन की दुकान की वजह से फूड शॉर्टेज जो वो खत्म हो गई थी, और इसी फूड शॉर्टेज जो 1960s में आई थी, इसी वजह से क्या स्टार्ट हुआ था, राशन शॉप्स, राशन की दुकानें। I hope यहां तक क्लियर है, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? चलिए, सो एनएसएसओ ने रिपोर्ट किया सत्रह नब्बे, उन्नीस सौ सत्तर के बीच में कि क्या कि तीन प्रोग्राम चलाए जाएं किसके लिए, इस भूखमरी शॉर्टेज को खत्म करने के लिए, यानी कि अनाज को बढ़ाए रखने के लिए। बफर स्टॉक फूड ग्रेन्स तो हो गया, पॉलिसी भी तो चलानी होती है, खाना ही खाना पड़ा है, किसको कितना मिलेगा कैसे डिसाइड होगा। तो तीन प्रोग्राम चलाए, जिसमें पहला था ICDS, integrated child development services, 1975 में स्टार्ट हुआ। इसके तहत बच्चों को खाना पीना, अपना पूरी डाइट वाइट सब दी जाती थी, मदर भी इंक्लूड थी जो उनको बच्चों को जन्म देने वाली थी, क्योंकि बच्चे तो पेट में भी हैं, बच्चा तो बच्चा है। दूसरी वही पीडीएस जो आपने पढ़ी, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, यानी कि राशन की दुकानें, लालाजी की दुकानें। और तीसरा था food work for work, food for work. तो at present several poverty alleviation programme, बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम चलाए गए हैं जिनसे गरीबी, भुखमरी और या फिर इन समस्याओं को दूर किया जा सकता है, जिनकी वजह से आप जो है कहीं ना कहीं फूड इनसिक्योरिटी का निशाना बन सकते हैं। उनके कुछ एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूं। प्रधानमंत्री रोजगार योजना, अंत्योदय योजना, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, इंदिरा आवास योजना, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, बहुत सारी स्कीम है जिसमें पुअर्स को अपलिफ्ट करने की बात की जा रही है। I hope समझ में आ गई चीजें। चलो, ऐसे ही 2013 में एक्ट पास हुआ था, नेशनल FOOD SECURITY एक्ट 2013। ये क्या कहता है? ये कहता है कि मैं फूड और न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी जो है, न्यूट्रिशनल सिक्योर करूंगा, मतलब लाइफ में लोगों की खाने के लिए, खाने के अलावा जो कुछ न्यूट्रिशन वैल्यू है वो मैं दूंगा। ये एक्ट के अनुसार लोगों को खाने का प्रावधान पूरा वो सब कुछ दिया गया था, at what prices, at affordable prices. अब सरकारी स्कीम है तो अफोर्डेबल तो रहेगी। So so that people can live a life with dignity. गरीब की जिंदगी तिल तिल के मरने वाली होती है, तो हर इंसान की वैल्यू है। कोर्ट यह कहता है कि हर इंडिविजुअल की अपनी आइडेंटिटी है और कोई भी आइडेंटिटी जो है बेइज्जत होने के लिए नहीं बनी है। तो इसलिए सरकार कह रही है कि नेशनल FOOD SECURITY एक्ट जो बनेगा उसके तहत इन लोगों को खाना और न्यूट्रिशनल वैल्यू, अच्छा खाना सबको मिलेगा। इस एक्ट के अकॉर्डिंग 75% लोग जो गांव के हैं, 50% लोग जो शहर के हैं, इस कैटेगरी में आते हैं अगर वो एलिजिबिलिटी मीट करते हैं तो।
एलिजिबल मतलब सरकार की रोकी गई जो एलिजिबल मिनिमम कंडीशन है कि गरीब होना चाहिए, इतना खेत नहीं, इतना कमाई नहीं, इस तनख्वाह से नीचे हो। तो अगर उसमें आते हैं तो पिचहत्तर पचास परसेंट लोग जो है इसमें आते हैं। करंट स्टेटस की बात करें राशन की दुकानों की, तो शुरुआत में तो ये सबको दिया गया था, गरीब अमीर सबको राशन, क्योंकि शुरुआत में तो सभी एक जैसे थे ना भाई साहब, इंडिपेंडेंस के टाइम पे तो सबको भरना था। बट साल साल जैसे होते गए तो इसको रिवाइज किया सरकार ने और इसको रिवाइज करके अब थोड़ा सा इसको टारगेटेड बना दिया है। अब बोला कि भाई साहब एक, एक लिमिट रिवाइज कर दिया कि अब जो है पुअर और नॉन पुअर में थोड़ा सा फर्क करेंगे, ज्यादा अमीरों को तो हटा दो। सो इसको 1700 ब्लॉक्स में इंट्रोड्यूस किया गया और इसके बाद फिर रिवैम्प किया और अब इस बार जो है कैसा कर दिया, वो कहां गया टारगेटेड भाई, टारगेट ऑफ रीडेवलप्ड या फिर रिवैम्प्ड पीडीसी पीडीएस। अब वो थोड़ा सा रिवैम्प कर दिया कि अब सिर्फ गरीब को मिलेगा, अब सिर्फ गरीबों को पीडीएस का फायदा मिलेगा और कहां पर, रिमोट एंड बैकवर्ड एरियाज में। और प्राइस भी थोड़े से डिफर कर दिए कि पुअर के लिए भी, नॉन पुअर के लिए भी। Non poor in the sense जो लोग बिलो पॉवर्टी लाइन में नहीं है, ये हो गए तुम्हारे बीपीएल वाले लोग और ये हो गए एपीएल वाले लोग। तो आज भी कुछ कंडीशंस के साथ एपीएल वाले, क्योंकि राशन कार्ड बनाया है सरकार ने तो ऑब्वियसली राशन कार्ड से फायदा लेंगे, but with the price difference. अगर इनको कोई चीज दस रुपए की मिलती है तो इनको हो सकता है वो पंद्रह पे मिलती हो, दो चार रुपए महंगी हो। ठीक है, यहां तक क्लियर है भाई साहब? बताइए, अच्छा लग रहा है? अगर आपको इकोनॉमिक्स समझ में आ रही है तो यहां पर ताली बजाइए कि आपको इकोनॉमिक्स समझ में आ रही है, क्योंकि इकोनॉमिक्स समझना हर किसी के बस की बात नहीं है। सो नेक्स्ट आते हैं बच्चों, दो स्पेशल स्कीम चलाई थी सरकार ने, मैंने आपको बताया था, कई इंटरवेंशन स्कीम चलाई है, पर दो हमने खासकर देखी है जो प्रॉपरली टारगेटेड है फूड ग्रेन्स की मतलब सिक्योरिटी को लेकर, इनसिक्योरिटी को हटाने के लिए। अंत्योदय अन्न योजना चलाई और अन्नपूर्णा स्कीम चलाई। 2000 में स्कीम लॉन्च होती है दोनों। क्या टारगेट था इनका? गरीब से गरीब को खाना और थोड़े उम्र दराज लोगों को खाना, जो कि आपके भाई साहब स्कीम में आता है। आपकी स्कीम में सीधा सा यही है कि भाई साहब गरीबों को खाना जो है देने की सरकार ने 2000 में यह मुहिम चलाती है और सभी को खाने की बात करती है, यानी कि पुअरेस्ट को और बुजुर्गों को। ठीक है बच्चों, पीडीएस आज तक की डेट में india में खाने की सिक्योरिटी को लेकर काफी इफेक्टिव रहा है।
खाने के प्राइस जो इसने स्टेबल कर दिए थे, लोगों को सस्ते दाम पर अनाज प्रोवाइड कराया था एट अफोर्डेबल प्राइसेस, इसके बावजूद भी हंगर प्रिवलेंट है। यही मैंने आपको शुरुआत में बात की थी कि बेशक लाख खाने और भंडार बन गए हो ग्रेनरीज के, अनाज के, but still we are facing the issues of hungerness. अगर गरीब नहीं है तो रोड पे कौन है बताइए? गरीब और भूखे नहीं है तो कौन है वो बताइए। चलिए 2014 में बात करें तो स्टॉक ऑफ वीट इतना क्रिएट हो गया था, सरकार ने बोला इतना करना है, किसानों ने इतना खड़ा कर दिया, लो भाई साहब भंडार अति भंडार। सो जो एफसीआई के पास था वो 65 मिलियन टन फूड ग्रेन्स था, जो कि बेसिक नॉर्म से बहुत ज्यादा था। खाने के लिए खाना नहीं है दूसरों के पास, पर आपके पास गेहूं चावल के भंडार है। रीजन ये है वो वो खाना नहीं चाहते जो आप प्रोडक्शन करना चाह रहे हो। किसानों को भैया दे रहे हो एमएसपी, किसान वही उगाएगा जिसमें एमएसपी मिलेगी। एमएसपी गिनी चुनी चीजों पे मिलती है, ये मत सोचना कि खेत में उगने वाली हर चीज के लिए सरकार एमएसपी देती है। कुछ लिस्ट है 20-25 आइटम ऐसा कुछ। सो इससे क्या हुआ, high level of buffer create हो गया, वो वेस्ट होने लगा। अब जो जरूरत नहीं थी वो वेस्ट होने लगा। नाउ स्टोरेज कॉस्ट भी बढ़ रही है, अब हाई कैरिंग कॉस्ट भी लगने लग गई, और कहीं ना कहीं ये चीज जो है अच्छी नहीं है। अच्छी इसलिए नहीं है कि आप जो चाहते हो गरीब सेक्शन के लिए वो कहां है। तो अब आपको दिख रही है सारी problems. So leading food grain producing state कौन कौन से थे मैंने आपको बताया। पंजाब को ग्रीन रेवोल्यूशन का सपोर्ट मिला है, हरियाणा को ग्रीन रेवोल्यूशन का सपोर्ट मिला है, आंध्र प्रदेश को भी फूड ग्रेन्स में अब अच्छी खासी पकड़ मिल रही है। इन्होंने प्रेशर बनाया सरकार पर कि एमएसपी बढ़ाओ, हम तब प्रोड्यूस करेंगे। सरकार बढ़ाती रही बढ़ाती रही, इससे क्या हो गया भाई, फूड ग्रेन्स बढ़ते गए, फूड ग्रेन्स बढ़ते रहे बढ़ते रहे। राइस और वीट जो फार्मर्स के पास इतने हो गए कि कोर्स ग्रेन अब है ही नहीं, और कोर्स ग्रेन ना होने के कारण ही दूसरा जो सेक्शन है सोसाइटी का, यानी कि पुअर सेक्शन, उसको खाने को नहीं है। जब पूरे दिन किसान गेहूं चावल गेहूं चावल करेगा तो कब बाजरा और मक्का करेगा? एक खेत में कितनी बार होता है मक्का बाजरा बताइए, कितना करता है किसान? 100 बोरी गेहूं पे 10 बोरी भी होंगी? नहीं होंगी। सो ये प्रॉब्लम आने लगी। सो एक्सटेंसिव कल्टीवेशन राइस का होने से एक नुकसान होता है। वीट भी कर रहा है, राइस भी कर रहा है। हम राइस की समस्या देख रहे हैं क्योंकि राइस को बहुत ज्यादा पानी चाहिए। पानी तुम चावल को इतना करोगे, जब चावल की प्रोडक्शन ज्यादा करोगे तो चावल के लिए, उपज के लिए जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं वो भी करनी पड़ेंगी। इसका मतलब एक्सटेंसिव वाटर रिक्वायरमेंट चाहिए। जब ज्यादा पानी दोगे तो भैया उस एरिया में अगर सब लोग चावल करेंगे, सपोज सब लोग चावल करेंगे तो उस लेवल का ग्राउंड वाटर जो लेवल है उस एरिया का वो डाउन होगा कि नहीं होगा। सो, उसकी वजह से क्या हुआ, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन होने लगा, वाटर लेवल गिरने लग गया।
क्यों? Because of intensive utilization of water. Rice crop require plenty of water. अब पानी की कमी समझ में आ गई कि कुछ भी करा हो आपने, प्रॉपर चीजें ना होने के कारण ये अनबैलेंसिंग हो रही है, डिसप्रोपोर्शनेट हो रही है चीजें। ऐसे में आज के टाइम पर हम आगे जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले रोल ऑफ कोऑपरेटिव्स, यानी जो सहकारी यूनिट्स हैं, जैसे कि आपकी मदर डेयरी, अमूल, एडीएस, जैसे महा-, महाराष्ट्र में होती है भाई, एडीएस होता है अपना, एकेडमी ऑफ डेवलपमेंट की, जो है साइंस जो होता है, हमारे को भी हमारी घड़ी समझ रहे हो, पानी की याद दिला रही है, पानी पी लो सर। और हम पियेंगे नहीं भाई साहब, जल की कसम खा लेंगे आज, आपको पहले चैप्टर खत्म कराएंगे तब पियेंगे। कोऑपरेटिव सोसाइटी यानी अमूल, मदर डेयरी, इनका क्या काम है, क्यों खुली ये? भाई साहब देश में लोगों को लूटने के बहुत सारे लोग तैयार बैठे हैं। सरकार ने अमूल, मदर डेयरी इसलिए चलाई, महाराष्ट्र में मैंने आपको एडीएस बताया इसलिए चलाया ताकि लोगों को सही रेट पर चीजें उपलब्ध कराई जा सके at affordable prices. So the cooperative societies set up to sell at low prices to poor people. हालांकि मुझे ऐसा लगता है मदर डेयरी अभी भी महंगा बेचती है, क्या कहते हो भाई साहब, कमेंट सेक्शन में बताइए जरा। सो एग्जांपल है 94% जो शॉप्स थी गुजरात वगैरह में, गुजरात में स्पेशली, वो कोऑपरेटिव्स रन करते हैं, जहां पर आपको सस्ते रेट पर लोगों को खाना प्रोवाइड किया जाता है, चाहे आपके फल दूध, क्योंकि लोग जब आएंगे दूध की दुकान पे आपको ब्रेड भी मिल जाए, सब्जी मिल जाए, तो इससे बढ़िया बात क्या है। ऐसे एग्जांपल दिल्ली में मदर डेयरी का भी है, जो दूध के साथ साथ आपको सब्जी, फल, फ्रूट, सब अंडे वगैरह सब प्रोवाइड करती है, और इन पे रेट जो वो दिल्ली गवर्नमेंट डिसाइड करती है। ऐसी वहां पे गुजरात गवर्नमेंट, अमूल गुजरात में जो है, अमूल दूध पीता है india, सब नहीं पीते हैं, हमारा लोहे का भैंस भी है, मतलब कि मदर डेयरी भी हमारी, सो जिंदा भैंसे भी हैं, मदर डेयरी भी है, गाय भी है, सब है। सो आपने देखा कि भाई साहब कोऑपरेटिव यही रोल निभा रहे हैं। कोऑपरेटिव लोगों को कम पैसों पे चीज को एट अफोर्डेबल प्राइसेस वो अवेलेबल करवा रहे हैं। यही स्कीम, यही एम है कोऑपरेटिव्स का, और गवर्नमेंट ऐसे कोऑपरेटिव्स को सपोर्ट करती है। सो इस तरीके से हमारा food security, food insecurity, insecurity से कैसे सिक्योर होगा, इसको हमने खत्म किया है ना। और उम्मीद है कि आपको यह चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अब आते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। How is food security ensured in India? कैसे करोगे सिक्योर्ड भाई साहब बताइए। अभी तो बताए थे दो ऑप्शन, बताइए बताइए। ऑप्शन में कुछ नहीं लिखना, बफर स्टॉक और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन लिख देना। बफर स्टॉक रहेगा तो खाने की मात्रा हमेशा बनी रहेगी, एसेसिबिलिटी बनी रहेगी। पीडीएस रहेगा तो अफोर्डेबिलिटी बनी रहेगी। क्लियर है आंसर? चलिए लिख लेंगे भाई साहब, समझा दिया है, वही लिखना है बस उनके बारे में।
Which are the people more prone to food insecurity? कौन होते हैं भाई साहब बताइए, कौन होते हैं जिनके पास जमीनें नहीं है, जो कैजुअल लेबर्स हैं, जो बहुत कम जॉब्स पे काम करते हैं, सीजनल कर्मचारी हैं, यही तो हैं। मैंने वो जो सात पॉइंट लिखवाए थे उनमें से कोई भी लिख दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, Which states are more food insecure in India? कौन से भाई साहब बताइए, अभी तो बताया था जहां जहां पॉपुलेशन ज्यादा थी, UP, eastern and southern part, Jharkhand, Orissa, Chhattisgarh, Bihar, Madhya Pradesh and Maharashtra. Simple. अरे जोगिंदर सर की क्लास में क्वेश्चन ऐसे ही बनते हैं धड़ाधड़, ठीक है, कोई टेंशन नहीं लेनी। ये कितना बड़ा क्वेश्चन आ गया भाई। Do you believe that the green revolution has made India self sufficient in food grains? How? भाई साहब बनाया तो है, जब ही तो स्टॉक क्रिएट हो गए। So India change its agriculture approach, जिसकी वजह से ग्रीन रेवोल्यूशन आया, जिसका मेजर इंपैक्ट रहा है किस फर्क, किस क्रॉप पे, व्हीट एंड राइस पर। इसी इंपैक्ट को 1968 में व्हीट स्टैम्प से किसने दिखाया था? इंदिरा गांधी ने। And that was the impact of green revolution. इसीलिए Indira Gandhi issued a special stamp on wheat revolution, है ना। और इसकी वजह से क्या हुआ, लेटर राइस भी फिर धीरे धीरे आने लग गया, सेम वही चीज करी है। So growth of food grains ज्यादा हो गए पंजाब हरियाणा में, फास्टेस्ट होने लगे, जिसकी वजह से फूड ग्रेन आप देख ही रहे हो 7.23 मिलियन से कितने पहुंच गए, 30.33 मिलियन, 7 मिलियन टन से 30 million ton, because of green revolution in टनाटन। समझ में आ गई बात? ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं बच्चों। A section of people India is still without food, explain. बिल्कुल है भाई साहब वही है, S T, S C, OBC, landless labour, casual labours, ill paid workers, वही सारा आप यहां लिख देंगे तो आपको ये क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, मैं साइड हो जाता हूं, लो देख लीजिए। What happens to the supply of food when there is a disaster और कैलेमिटी? क्या होगा भाई साहब, कैलेमिटी डिजास्टर आ जाए तो क्रॉप फेलियर हो जाएगा, क्रॉप फेलियर होगा तो फेमाइन होगा, फेमाइन होगा तो क्या आएगा, हंगर आएगा, हंगर आएगा तो क्या होगा, डेथ होगी। बस यही लिखना है आपको। Differentiate between seasonal hunger and chronic hunger, मैंने आपको पहले ही डिफरेंशिएट दे दिया है, वो आप यहां पे चिपका दीजिए, बिल्कुल सिंपल है। सीजनल हंगर वो है when one is not able to have work for the full year. Chronic वहीं पर यह है कि लेस मनी कमाते हैं इसलिए unable to purchase the diets और the requirements of food items. What has our government done to provide food security to the poor? Discuss any two schemes launched by the government. तो अंत्योदय अन्न योजना एंड अन्नपूर्णा अन्न योजना कर देना कि भाई साहब उसमें 2000 में ये स्कीम लॉन्च होती है, 75% रूरल एरिया को इसमें काउंट ले लिया गया है और 50% अर्बन एरिया को, बस वही बताना है।
मिनिमम सपोर्ट प्राइस मैंने आपको बताया, सरकार जो है किसानों के सोइंग सीजन से पहले क्रॉप के लिए एमएसपी इंट्रोड्यूस करती है, इसलिए किसान उसको कर रहा है। दूसरा आपको क्या कह रहा है, बफर स्टॉक पे भी सेम अभी वही क्वेश्चन जो गया वही आपको लिखना है। इशू प्राइस भी आप सरकारी इशू करती है, क्या स्कीम है भाई साहब, इशू प्राइस भी कम रेट पे, मार्केट में जितने में सामान मिल रहा है उससे कम रेट पे सरकार आपको देती है। और कहां मिलता है, face price, fair price shop, यानी कि आपका पीडीएस, यानी कि आपका राशन शॉप्स। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। Write a note on the role of cooperatives in providing food related item. मैंने अभी बताया, अमूल का एग्जांपल ले लो, मदर डेयरी का एग्जांपल ले लो, महाराष्ट्र में एडीएस का एग्जांपल ले लो। ये लोग वल्नरेबल सेक्शन या पुअर सेक्शन को अफोर्डेबल प्राइस पे, कौन डिसाइड करता है अफोर्डेबल प्राइस? सरकार डिसाइड करती है, उस पर प्रोवाइड करते हैं। सो फाइनली बच्चों, हमारा ये चैप्टर पूरा हो चुका है एंड उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छे से यह समझ में आया होगा। सो अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप अपने डाउट्स को कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं सुनूंगा, समझूंगा, उसके बाद आपके डाउट्स का जरूर आंसर किया जाएगा। आपका इस क्लास में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इस क्लास को सुना, समझा, और मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर, और देखते रहिए हमारी पीडब्ल्यू के स्प्रिंट सेशन की सारी क्लासेस, है ना, अच्छे नंबर के लिए। Thank you.